नमस्कार, मैं स्वाति, eedina.com में आपका स्वागत है। आज हमारी चर्चा का विषय है bilkis bano case. इस केस में पिछले हफ्ते Supreme Court ने एक ऑर्डर दिया है। ये ऑर्डर बहुत ही ऐतिहासिक ऑर्डर है। जो लोग इस केस से परिचित नहीं हैं, हम उनकी याददाश्त थोड़ा ताज़ा कर देते हैं। 2002 के दंगों में 21 साल की bilkis bano, जो कि 5 महीने से गर्भवती थीं, उनके साथ सामूहिक बलात्कार होता है। उनके घर के 14 लोगों को मौत के घाट उतार दिया जाता है। उनकी 3 साल की बच्ची को पटक पटक के पत्थर पे मार दिया जाता है। बिल्किस की माँ, उनकी चचेरी बहनों और उनके साथ भी बलात्कार होता है और बिल्किस को मरा समझ के छोड़ दिया जाता है। लेकिन बिल्किस इस पूरी वारदात की इकलौती जिंदा गवाह बच जाती हैं। बिल्किस किसी तरह बचते बचाते रेफ्यूजी कैंप तक पहुंचती हैं। लोकल पुलिस उनकी रिपोर्ट दर्ज नहीं करती। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की मदद से वो Supreme Court का दरवाज़ा खटखटाती हैं। दिसंबर 2003 में Supreme Court ये केस सीबीआई को सौंपता है। 2004 में गवाहों और सबूतों से छेड़छाड़ ना हो, इस वजह से केस अहमदाबाद से बॉम्बे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। 2008, 4 साल के बाद इन 12 आरोपियों को बलात्कार और हत्या के आरोप में आजीवन कारावास की सज़ा दी जाती है। इसी दौरान एक आरोपी की मौत भी हो जाती है। 2017 में ये आरोपी कई बार पेरोल और फरलो पे बाहर आते रहते हैं। 2022 में एक टर्न आता है जब राधेश्याम शाह, एक आरोपी, माफ़ी की अपील दायर करते हैं gujarat हाई कोर्ट में। इसी के साथ साथ वो Supreme Court में भी माफ़ी की अपील दायर करते हैं। 15 अगस्त 2022 को इन 11 आरोपी को रिहा कर दिया जाता है और इनका फूल मालाओं से स्वागत होता है वीएचपी द्वारा। इसी के साथ साथ इसका कड़ा विरोध भी होता है। कई पीआईएल दायर होती हैं इसके खिलाफ। bilkis bano की तरफ से भी अपील की जाती है इस निर्णय को वापस लेने के लिए। 8 जनवरी 2024 को Supreme Court इस gujarat हाई कोर्ट के ऑर्डर को कैंसिल करती है और इन आरोपियों को 2 हफ्ते के अंदर अंदर सरेंडर करने के लिए कहती है। इसी के साथ साथ gujarat सरकार और gujarat हाई कोर्ट को भी फटकार लगाई जाती है। ये भी कहा जाता है कि gujarat सरकार इसमें पूरी तरह मिली हुई है। आज इसी पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ राजलक्ष्मी अंकलगी हैं, जो कि एक एडवोकेट हैं, और मनु चौधरी, जो भी, वो भी एक लॉयर हैं और कम्युनिटी बेस्ड एक्टिविस्ट हैं। तो पहले हम राजलक्ष्मी के पास आते हैं। राजलक्ष्मी जी, आपका स्वागत है eedina में। अ, ये जो Supreme Court का वर्डिक्ट आया है, इसके क्या, हम इससे क्या समझें और इससे क्या मैसेज जाता है?
वैसे देखा जाए तो पूरा जजमेंट के बारे में अगर बताना है तो इसके बारे में थ्री एंगल से बोलना चाहिए। पहला तो है मेरिट के एंगल, दूसरा है लीगल एंगल और थर्ड टेक्निकल एंगल। मेरिट के एंगल में बोला जाए तो ये लोगों के लिए और पूरे भारत की महिलाओं के लिए एक बहुत ही पॉजिटिव नोट है। ये पॉजिटिव नोट इसलिए है क्योंकि आजकल जितने भी लोगों को लग रहा था कि जस्टिस पे भरोसा नहीं किया जा सकता, क्योंकि एक एक केस के लिए 20-25 साल अगर वेट करना पड़ेगा तो इसमें मायने क्या रखता है। कई केसों में तो विक्टिम की मौत हो जाती है, नहीं तो अक्यूज़ की मौत हो जाती है। तो इतनी लंबी अरसे के बाद अगर कुछ मिलता है तो उसे पॉजिटिव ले या नेगेटिव ले, इसी के इसी में लोग फंस जाते हैं। लेकिन देर आए दुरुस्त आए, ये तो हम हमेशा बोलते हैं। इस एंगल में अगर देखा जाए तो bilkis bano का जजमेंट जो है वो बहुत ही पॉजिटिव है। उसमें पॉजिटिव इसलिए है क्योंकि जितने भी ऑप्रेसिव गवर्नमेंट्स होते हैं उस वक्त जुडिशियरी में हमेशा जो जजमेंट्स आते हैं आइदर वो गवर्नमेंट को सपोर्ट करके आते हैं या फिर ज़्यादा अपोज करके नहीं आते। लेकिन bilkis bano के जजमेंट में दोनों जजों ने, जस्टिस B.V. Nagarathna हो या उज्जवल भुइयां हो, दोनों ने ऐसे ऐसे बात की है, पर्टिकुलरली जस्टिस नागरत्ना, उन्होंने gujarat गवर्नमेंट को पूरा फटकार दिया है। उसमें <clears throat> गवर्नमेंट का रोल क्या हो सकता है, लॉ को मैनिपुलेट करने में या फिर टेक्निकली उससे मिसयूज़ करने में गवर्नमेंट ने किस तरह आरोपियों के साथ मिलीभगत की है, सारे के सारे एस्पेक्ट्स को जस्टिस नागरत्ना ने पूरे निचोड़ के रख दिया है। और ये सारे चीज़ों को देखने के बाद जस्ट ये जजमेंट जो है पूरा पॉजिटिव नोट पे आता है। उसके बाद आता है लीगल एस्पेक्ट। लीगल एस्पेक्ट में कई सारे पॉइंट्स को जस्टिस, दोनों जस्टिसों ने पॉइंट आउट किया। पहले तो है आ, ये क्या ये पिटिशन जिसने, जिसको bilkis bano ने फाइल किया, क्या ये मेंटेनेबल है, क्योंकि bilkis bano ने इसे आर्टिकल 32 ऑफ constitution के तहत, आ, रिट के तहत दायर किया था। तो फिर पहला क्वेश्चन लीगल क्वेश्चन था, ये मेंटेनेबल है क्या? इस क्वेश्चन को आंसर करते वक्त जस्टिस ने कहा यस इट इज़ मेंटेनेबल, ये मेंटेन है। लॉ को कैसे इंटरप्रेट किया जाता है, क्योंकि gujarat और महाराष्ट्र दो स्टेट के गवर्नमेंट इसमें इन्वॉल्व थे, तो उस gujarat का पॉलिसी महाराष्ट्र में चलता है क्या, या महाराष्ट्र कॉम्पिटेंट है या gujarat कॉम्पिटेंट है, इस ये, ये जो लैकुना था इसको दोनों स्टेट और gujarat की गवर्नमेंट या फिर ये 11 कन्विक्ट्स जो थे ये इसको कैसे मैनिपुलेट किए और Supreme Court के सामने कैसे तोड़ मरोड़ के रखा, ये सब इसके सामने आते हैं।
Supreme Court ने ये भी कहा कि ये Supreme Court के साथ फ्रॉड हुआ है। ये बहुत बड़ा वर्ड बोला है Supreme Court ने।
मतलब हम अगर सोचें Supreme Court के साथ भी, उच्चतम न्यायालय के साथ भी फ्रॉड हो सकता है। और जैसा कि आपने कहा इसमें दो सरकारें इन्वॉल्व थी, कौन सी सरकार अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट बोला गया है, और इन्होंने gujarat में इसलिए दायर किया कि वहाँ पे शायद उनको पुरानी रिमिशन पॉलिसी के तहत उनको माफ़ी मिल जाए। तो इस फ्रॉड पे आप ज़रा थोड़ी रोशनी डालेंगी कि क्या फ्रॉड किया गया है उनके साथ और किस इम्प्यूनिटी के साथ फ्रॉड किया गया है।
जब भी कोई आदमी लोअर कोर्ट से हायर कोर्ट जाता है, वो आइदर रिवीजन के लिए जाए या फिर अपील के लिए जाए, कोई भी मामला अगर हायर कोर्ट में दर्ज होता है तो उसमें लोअर कोर्ट में या फिर उसके सराउंडिंग में जो कुछ भी हुआ उसको क्लियर तरीके से एक्सप्लेन करना पड़ता है। क्या-क्या हुआ, कहाँ-कहाँ उसने पिटिशन फाइल किया, वो पिटिशन एक्सेप्ट हुआ, रिजेक्ट हुआ, अगर रिजेक्ट हुआ तो कौन से ग्राउंड पे रिजेक्ट हुआ, सारे पॉइंट्स को वहाँ बोलना चाहिए। क्योंकि Supreme Court है वो तो सर्वांतर्यामी नहीं है, क्योंकि उनके सामने जो भी दायर होता है कागज़ के रूप में, उसी के ऊपर एविडेंस के ऊपर जो भी सामने आता है उसी के ऊपर उन्हें जजमेंट देना पड़ता है। वहाँ जब इसने पिटिशन फाइल किया, इसने दो तीन पॉइंट्स को पूरा हाइड किया था। वो पॉइंट्स थे, ये जो कल्प्रिट्स थे ये gujarat हाई कोर्ट में दो बार अपने रेमिशन आई मीन इसके लिए जजमेंट के खिलाफ पिटिशन दायर कर चुके थे। दोनों बार gujarat हाई कोर्ट ने उसे रिजेक्ट किया था इस बेस पे कि Gujarat is not appropriate jurisdiction, Gujarat में ये आ नहीं सकता क्योंकि ये महाराष्ट्र इसका जुरिस्डिक्शन है, क्योंकि महाराष्ट्र में केस चला है, महाराष्ट्र में ट्रायल हुआ है, महाराष्ट्र में ही ऑर्डर सजा दी गई है। जब सब कुछ महाराष्ट्र में हुआ है तो gujarat में पिटिशन फाइल करने का कोई मायने नहीं रखता, आपको महाराष्ट्र जाना चाहिए। ये फैक्ट इन्होंने Supreme Court के सामने छुपा के रखा, इन्हें बताया नहीं। और जब भी कोई अपील या पिटिशन फाइल होता है, जिस किसके खिलाफ भी होता है या फिर उसमें कौन उसका बेनिफिशियरी है, सब लोगों को पार्टी बनाना चाहिए। इन्होंने bilkis bano को पार्टी नहीं बनाया, सिर्फ वो, वो समझे कि यहाँ वहाँ कुछ ऐसे कर देंगे और बाय फ्रॉड कुछ मामला निपटा लेंगे, और इसी वजह से। लेकिन Supreme Court ने भी इसमें डीप जाने के नहीं गए वो, उन्होंने सिर्फ कहा था Gujarat government should look into the matter, ये जो भी इन्होंने किया है हम इस पे कुछ नहीं बोल सकते, gujarat गवर्नमेंट को उसके ऊपर उन्होंने डाल दिया। जैसे ही ये मई में 2022 में Supreme Court ने बोला, उसका बेनिफिट gujarat गवर्नमेंट ने ले लिया। उन्होंने क्या कहा, हाँ, उनके ऊपर डाल दिया, तो उन्होंने जो जस्टिस Nagarathna ने एक बात बोला ना, Gujarat government has usurped the power on themselves, ये Gujarat गवर्नमेंट ने इन्वेंशन की, इंटरवेंशन किया।
जब उनके ऊपर डाल दिया।
उसने क्या किया, वो जो है जैसे ही उनके पास आया, वो इतने दिन तक क्या बोल रहे थे कि Maharashtra is the appropriate jurisdiction. अब क्या इमीडिएटली क्या किया, उनको रेमिशन दे दिया Gujarat गवर्नमेंट ने। इसमें रेमिशन देने के लिए होम सेक्रे-, होम गवर्नमेंट से, आई मीन, uh, सेंट्रल से, होम डिपार्टमेंट से उसको क्लियरेंस भी चाहिए। ये कब इंफॉर्मेशन गए भेजे, पिटिशन कब भेजे, उसका, uh, डिपार्टमेंट से कब इनका आंसर आया, कुछ भी डिक्लेयर नहीं हुआ। और साथ में क्या हुआ, ये जुरिस्डिक्शन का बात करते करते इन्होंने 2014 में इनका, 14 में इनका रेमिशन पॉलिसी जो नया बना था उसे छोड़ दिया। 1992 का ओल्ड पॉलिसी, ये कहते हैं कि 2008 में स-, सजा हुई इनको, तो हम 14 की पॉलिसी को लागू नहीं कर सकते। 92 के पॉलिसी के तहत इनको पूरा 11 लोगों को इन्होंने अगस्त 15 के दिन रिहा कर दिया। ये पूरा जो फ्रॉड था
और ये जो पैनल का गठन हुआ, पैनल का गठन भी जो हुआ उसमें दो बीजेपी के एमएलए शामिल थे।
वो तो एक्सपेक्टेड है।
बलात्कार और हत्या जैसे जघन्य अपराधों में रेमिशन पॉलिसी अप्लाई नहीं होती है, तो उसको भी इन्होंने सरकमवेंट करके, मतलब बहुत सारे लूप्स जंप करके ये एक एक्स्ट्रा उन्होंने ये मेजर किया कि 2022 में Gujarat इलेक्शन से पहले इन 11 आरोपियों को छोड़ दिया जाए। और जिस तरह से इनका स्वागत किया गया, ऐसा दिखाया गया कि हिंदुओं के लिए ये सरकार क्या कर सकती है, किस तरह ये कुछ भी करने के लिए तैयार है। और एक तरह से हम देखें तो जब बलात्कारियों का स्वागत हो रहा है तो ये क्या मैसेज दे रहा है समाज को। अ, मनु, मैं आपके पास आऊँगी। अ, आप कर्नाटका में बेस्ड हैं, बैंगलोर बेस्ड हैं। आपने bilkis bano केस को लेके एक कैंपेन कर्नाटका के संगठनों ने किया, आप भी उसमें शामिल थी, थोड़ा आप उसके बारे में बताएंगी?
या थैंक यू यहाँ मुझे बुलाने के लिए। अब पहले तो मैं यहाँ से शुरू करूँगी जब हमें ये जो ऑर्डर का बारे में पता चला फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 2022 में, एक तो हमें, हम, हम सभी के लिए, मतलब ये महिला ऑर्गेनाइजेशंस लाइक वी वर, हमें वो रिसीव करने के लिए नहीं हो पाए क्योंकि उसी दिन modi ने
15 अगस्त के दिन हुआ ये, फिफ्टींथ अगस्त इंडिपेंडेंस डे। जी,
तब हमें शौक हुआ, पहला बात तो हमें बहुत शौक हुआ, और बाद में जिस तरीके से उन, उन लोगों को बुलाए, मतलब स्वागत किए, गार्लैंड लगा के, स्वीट खिला के, बहुत सारा पेन में रख दिया हमने। अब हम सोचने लगे कि क्या हो रहा है अभी, क्या ज़्यादा हमें ये डर होने लगा कि बिल्किस का क्या होगा अभी, बिल्किस क्या करेगी और बिल्किस को कौन देख पाएगी? तो आपको तो पता है सेफ्टी एंड सिक्योरिटी, आपको तो पता है जब से, से जो रायोट हुआ था तब से बिल्किस भाग रही है, अप-, अकेली लड़ रहे हैं। हाँ, संगठना बहुत सारा महिला संगठना आगे आ रहे हैं, उनको मदद करने का कोशिश करे, मगर ये उसका अकेले का जंग है। एक हमने इमीडिएटली क्या किया कि प्रोटेस्ट किया फ्रीडम पार्क में। सो, उसमें सक्सेस का क्या बात है कि बहुत सारा लोग, राइटर्स हो सकता है, एकेडमिस्ट हो सकता है, individual, civil society organisation, women rights activist, there was only two demands हमारी इतना। एक, अ, सरकार से वो जो रेमिशन आया उसको वापस लेने के लिए, और दूसरा बात सिक्योरिटी और सेफ्टी ऑफ bilkis bano और उसका फैमिली। अ, उस प्रोटेस्ट में मोर देन थाउजेंड लोग आए थे। सब कोई, सब कोई अपना बात रखे आगे और सब कोई को, सब कोई बहुत दर्द में थे। और दूसरा बात, थिएटर एक्टिविस्ट वही प्रोटेस्ट में क्या किए थे कि एक मैसेज, मैसेज सेंड करना, कहीं तो भी एक सॉलिडारिटी उसको देना है ना, तो ये जो थिएटर एक्टिविस्ट है सब कोई आए और लोगों से पूछा कि आप, अगर आपको कुछ मैसेज देना है बिल्किस को, how do you want to do, तो मैसेज लिख के वो मैसेज bilkis bano को बेचे थ्रू उस, उसका जो लॉयर है उसका थ्रू। दूसरा क्या किया कि गवर्नर को इमीडिएटली लेटर, लेटर दिए और छोटा मोटा प्रोटेस्ट बैंगलोर अराउंड, कर्नाटका अराउंड, पूरा देश का अराउंड, अ, प्रोटेस्ट करते रहे और रिप्रेजेंटेशन भी करते रहे और बहुत सारे लोग P L B, P I L B court में डाले हैं। कर्नाटका में दूसरा, अ, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जो हुआ कि कैंपेन किया, मतलब, अ, gujarat में सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन लोगों ने एक पा-, पादयात्रा रखे, सो उस पादयात्रा को गवर्नमेंट ने निकाल दिया, मतलब परमिशन नहीं दिए, तो उन्होंने हंगर स्ट्राइक करने लग गया। तो उसका सॉलिडारिटी में हम कर्नाटका में पूरा नेटवर्किंग ऑर्गेनाइजेशन आगे आके कर्नाटका विथ बिल्किस बोल के एक कैंपेन शुरू किए। इसमें मोर देन 29 डिस्ट्रिक्ट इन अराउंड कर्नाटका में हम हर किसी, हर ऑर्गेनाइजेशन से बात किया, हर इंडिविजुअल से भी बात किया कि बोल के कुछ करना है, सोचा कि एक सिग्नेचर कैंपेन करना है। So good part of it इसमें क्या है कि हम मतलब जनता से बात की है हमने डायरेक्टली। पहला तो है बहुत सारे लोगों को बिल्किस के बारे में पता नहीं था, क्योंकि हमें ये हमारी पॉलिटिक्स है ना, हम भूल जाते हैं जो घटना होते हैं कुछ दिन होने के बाद हम भूल जाते हैं उसका बारे में।
तो 20 साल से ऊपर ये बात हो चुकी है।
एग्जैक्टली, हाँ, बहुत सारे लोग भूल चुके थे। दूसरा बात, जब उनको बताया, जब उनके साथ बात करने लग गए, पहले तो उनको सब, वो सब बहुत शौक में गए, दूसरा बहुत कंफ्यूजन में थे कि क्या हो रहा है हमारे देश में। तो इतना अच्छा था कि वो लोग ये जो कैंपेन है अपना घर को भी लेकर गए। सो सिग्नेचर a kind of awareness at the same time a information था, क्योंकि हमारे देश में अभी क्या हो रहा है, कुछ भी हो जाए और जनता तक नहीं पहुंचेंगे। हम ये जो हो आज, आज आप तो देखते हैं 3 क्रिमिनल लॉ चेंज किए हैं, मगर जनता तक अभी तक पहुंचे नहीं। तो इसी तरीके से bilkis bano का इश्यू भी पहुंचे नहीं। या बहुत सारा चैलेंज था, बहुत सारे लोगों को ये You know, वो रिसीव नहीं कर पाए, बोले कि 20 साल हो चुका है, क्या करना है। But it was a wonderful thing, हम लोगों से बात कर पाए और लोगों का बात हम क्या डॉक्यूमेंट कर पाए।
और ये बात रही कि किसी ने भी इसको सपोर्ट नहीं किया, सबको लगा ये गलत हुआ है।
नो ऑप्शन, उन्होंने वेरी क्लियर से बोला यहाँ ये गलत है, गलत ही तो है।
बीच में इतना कुछ गुजरा होगा, अगर हम इंडिविजुअल के बारे में सोचें, सेक्सुअल असॉल्ट सर्वाइवर पे क्या गुजरती है, एक तो घटना होती है, उसके बाद बार-बार कोर्ट के चक्कर लगाना, बार-बार उन्हें वही चीज़ बयान करना, समाज का प्रेशर, परिवार का प्रेशर, कई सारे सर्वाइवर्स छोड़ देते हैं, उम्मीद ही छोड़ देते हैं कि चलो मूव ऑन विद लाइफ। लेकिन इस बीच में बिल्किस पूरी तरह डटी रही, उनके पति का उन्हें पूरी तरह सहयोग था, संगठनों का भी सहयोग था, महिला संगठन भी उनके साथ थे। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि इस बीच ये एक केस था जो स्टेट स्पॉन्सर्ड वायलेंस का केस था। अभी कुछ महीने पहले हमने मणिपुर में देखा किस तरह वैसे ही स्टेट स्पॉन्सर्ड वायलेंस के तहत रेप के बहुत सारे केसेस सुनने में आए, रिपोर्ट हुए, और कई केसेस तो शायद रिपोर्ट भी नहीं हुए, तो हमें उनकी जानकारी भी नहीं है। हाथरस का केस था, अभी रिसेंटली BHU IIT में एक स्टूडेंट के साथ गैंगरेप हुआ और उस रिपोर्ट, उसको रिपोर्ट करने में ही 2 महीने लगे, क्योंकि जो रेपिस्ट हैं उनमें से 2 बीजेपी IT cell के मेंबर थे। तो ऐसे माहौल में, और हम देख रहे हैं कि रेसलर्स जंतर मंतर पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं एक मिनिस्टर को हटाने के लिए, उनको फेडरेशन से हटाने के लिए, कितने महीनों उन्होंने स्ट्रगल किया, लेकिन उनकी भी बात नहीं सुनी जा रही है। इस तरह के माहौल में जब ऐसे अपराधी खुलेआम अपराध कर रहे हैं ये सोच के कि इन पे कोई असर नहीं होगा, इस तरह के माहौल में हम इस केस से क्या समझ रहे हैं? एक उम्मीद की किरण जग रही है, लेकिन क्या ये नॉर्मल हो जाएगा कि ये एक्सेप्शनल केस रहेगा?
आपने जो पॉइंट दिया स्टेट स्पॉन्सर्ड वायलेंस, इसमें दो तरह के होते हैं। एक स्टेट स्पॉन्सर्ड होता है जिसमें बहुत सारे औरतों को या फिर कोई भी ऑपरेस्ड कम्युनिटी हो उनके ऊपर दमन होता है। दूसरा होता है स्टेट सपोर्ट, क्योंकि ये हाथरस का जो है इसमें स्टेट सपोर्ट आता है, स्पॉन्सर्ड तो नहीं है, एक इंडिविजुअल इंसिडेंट है। ऐसे ही जब इन लोगों को, ग्यारह लोगों को बाहर निकाला गया और कुछ महिलाएँ, वो तो वीएचपी के कुछ भी हो, वो कार्यकर्ता हो या कुछ भी हो, जब खुद महिलाएँ आके उन्हें हार पहनाती है और स्वीट खिलाती है, कुछ लोगों ने तो उनका पैर भी छुआ। तो फिर एक जो बीजेपी का एमएलए था उसने कहा ये संस्कारी है क्योंकि ये ब्राह्मण है।
क्योंकि आप रेपिस्ट को जब टैगलाइन लेने देने लगते हैं ना कि ये संस्कारी है, रेपिस्ट है, इन्होंने जो भी किया है धर्म के लिए किया है या फिर रिलीजन के लिए किया है या फिर कुछ कॉज के लिए किया है, कुछ भी हो, जो एक घिनौना काम कुछ भी कि, कितनी भी बड़ी काम के लिए किया गया हो, अगर वो काम घिनौना है तो वो घिनौना आदमी है, वो कभी संस्कारी नहीं हो सकता। इन लोगों को संस्कारी जब ये बुला रहे थे उसी वक्त कर्नाटका में क्या हो रहा था, मुरुघा मठ का केस चल रहा था, बाबा राम रहीम पेरोल में बाहर आ रहा था, आसाराम बापू को रिहा करने की बात चल रही थी। हर संस्कारी आदमी जो इंडिया में है, सारे सं-, संसारी नहीं, ये जो गिने चुने संस्कारी आदमी जो धर्म और ऐसे एक स्टेट का संरक्षण में रहते हैं, उनको एक लोगों में क्या लगता है, इनको पूरा प्रोटेक्शन भी है और ये जो भी करते हैं उसको कुछ भी नहीं होता।
स्टेट का संरक्षण में
क्योंकि बाबा राम रहीम जैसे ही बाहर आया, एक बीजेपी की मेयर ऑनलाइन में उसको बात कर रही थी, बाबा जी आपका आशीर्वाद हम पे रहना चाहिए, कब दर्शन दे रहे हैं, वो उससे बड़ी है और पूछ रही है, वो बोल रहा है बेटी आऊँगा, क्या है ये। उसी वक्त कर्नाटका में भी मुरुघा मठ का केस चल रहा था, बच्चियों के ऊपर, अ, ये केस चल रहा है। और साइमल्टेनियसली आप सौजन्य के इशू को भी याद कर सकते हैं। सिर्फ ये एक धर्म क्षेत्र, उसका नाम जुड़ते ही एक इंसिडेंट में दो तरह के आर्ग्यूमेंट बढ़ जाते हैं। कुछ लोग पूरा उस प्रोटेक्शन करने के लिए आ जाते हैं, उस आदमी को प्रोटेक्शन करने के लिए लगते हैं, या फिर उस धर्म क्षेत्र का नाम सुरक्षा करने के लिए लगते हैं। ऐसे अगर करने लगेंगे तो कोई भी लड़की को या फिर औरत को जस्टिस कब मिलेगा? ऐसे ही होगा। हाथरस में हम सिर्फ एलिगेशन कर, करने में नहीं जाएँगे, क्योंकि हाथरस में जो हुआ, सिद्दीक को देखा हमने, वो सिर्फ, अ, न्यूज़ करने के लिए गया था।
रिपोर्ट करने गया था
वो आदमी जो केरला से वहाँ तक पहुँचा, दो साल तक जेल में रहा, क्योंकि वो औरत वो एक कोई भी बड़ी जात की नहीं थी। इसमें सिर्फ ब्राह्मण संस्कारी नहीं है, उसमें एक और एस्पेक्ट भी है, माइनॉरिटी। bilkis bano की जब इश्यू आती है तो हम कहते हैं कि माइनॉरिटी अगेंस्ट ऑपरेशन है, स्टेट स्पॉन्सर्ड है। ये स्टेट स्पॉन्सर्ड वायलेंस आदिवासियों के खिलाफ भी है और दलितों के खिलाफ भी है। जब ऐसे इंसिडेंट होते हैं तो बड़े न्यूज़ नहीं बनते, लेकिन एक भी, ये मैं नहीं कह रही हूँ, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस जो दलितों को या डाउन थ्रोडन को रिप्रेजेंट करते हैं वो खुद कहते हैं, जब तेलंगाना में एनकाउंटर, एनकाउंटर हुआ, सारा स-, इंडिया सेलिब्रेट कर रहा था, बोल रहा था कि इंस्टेंट जस्टिस ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए। जब ये इंस्टेंट जस्टिस बाकी औरतों को क्यों नहीं मिलता, साइलेंट क्यों रहते हैं?
तब साइलेंट रहते हैं सब।
ये इंस्टेंट जस्टिस सिर्फ गिने चुने लोगों को क्यों मिलता है? जस्टिस नागरत्ना ने यही कहा कि रूल ऑफ लॉ मतलब गिने चुने लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं है, ये है रूल ऑफ लॉ सब लोगों को इक्वल होना चाहिए। जब ऐसे होता है तो पूरा जुडिशियल एस्टेब्लिशमेंट मिलता है। और एक बात और है, ये ऑपरेशन के बारे में, सोशल स्टिग्मा के बारे में या फिर प्रेशर के बारे में हम बात करते हैं, ये प्रेशर सिर्फ लोगों में नहीं है, ये जस्टिस होम के ऊपर भी है। जब जस्टिस है तो वो तो ऊपर से आए नहीं है, वो भी हम लोगों के बीच से ही जाके वहाँ बैठते हैं। वो भी जब कोई ऑर्डर देते हैं या फिर जजमेंट देते हैं, वो किस वातावरण में पले बड़े हैं या फिर उनके आइडियोलॉजीज़ क्या है, परवरिश क्या है, उसके ऊपर जजमेंट देते हैं। क्योंकि यहाँ दो, मैं एक ही एग्जांपल देना चाहूँगी, जस्टिस Nagarathna सिर्फ यही केस नहीं, कुछ और केसेस जो है उनमें भी positive and modern I mean जो प्रोग्रेसिव है वैसे जजमेंट दिए हैं। जब शबरीमला का इश्यू आया था, that judgment was four is to one, चार मेल जजेस जस्टिस जो है उन्होंने कहा था कि महिलाओं को शबरीमला टेम्पल में छोड़ना चाहिए। जस्टिस इंदु मल्होत्रा जो एक ही फीमेल थी, उन्होंने बोला था कि महिला को नहीं छोड़ना चाहिए। ये उनका व्यू पॉइंट है। जब मैं उन्हें क्रिटिसाइज़ नहीं कर रही हूँ, कुछ भी नहीं कर रही हूँ, ये उनका व्यू पॉइंट है। क्योंकि हम समझते हैं कि महिला है तो मेरा एक्सपेक्टेशन था फाइव is to five आया होगा जजमेंट। उन्होंने कहा कि ये उनका व्यू पॉइंट है। जस्टिस जब भी कोई जजमेंट आता है ऐसा आ सकता है, क्योंकि हाँ कि करता है।
जस्टिस जजेस पे डिपेंड करता है तो किस तरह के जज हों,
यही जजमेंट, यही जजमेंट bilkis bano का केस अगर इन दोनों जज के बग-, अलावा किसी और जज के सामने आया होता और वो जज का व्यू पॉइंट और आइडियोलॉजी अगर अलग होता तो शायद इसका रिजल्ट भी अलग होता।
कोई और होता। जस्टिस Nagarathna के बारे में मैं कुछ बातें बता देना चाहूँगी। इस Supreme Court के ऑर्डर में उन्होंने ये भी कहा है कि हर महिला रिस्पेक्ट डिज़र्व करती है, चाहे वो समाज के किसी भी तबके से आए, किसी भी धर्म से आए। और इस तरह के केसेस में जो महिलाओं के प्रति अपराध किए जाते हैं, क्या उनमें माफ़ी होनी चाहिए, ये उन्होंने सवाल छोड़ा है। हम जब सेक्सुअल असॉल्ट केसेस की बात करते हैं और जैसा कि हम हमारी बातचीत में भी आया है कि कितने केसेस एंड तक पहुँचते हैं समाज के प्रेशर की वजह से, जो भी बीच में जितने स्टेक होल्डर्स हैं, सिस्टम जिस तरह से बना है वो पूरी तरह डिस्करेज करने के लिए है। अब इस केस में 20 साल का इंतज़ार करना पड़ा, तो आप, आपको क्या लगता है कि जो जो सेक्सुअल असॉल्ट केसेस में जो सिस्टम के स्टेक होल्डर्स हैं उनकी क्या जिम्मेदारी है कि इम्प्रूव हो सिस्टम, ताकि महिला, महिलाओं को न्याय जल्दी मिले, बेटर मिले, इतना इंतज़ार ना करना पड़े। तो ये सवाल आप दोनों के लिए है, क्या स्टेक होल्डर्स के लिए क्या जवाबदारी आप लोग, अ, तय करेंगे, पुलिस से लेके एंड जुडिशरी तक?
मतलब there is हमेशा हम देखते हैं कि किसी तरीके का केस जब कोर्ट पे चलता है तो वह डिले होता है। सो it's not only और डिले खाली जुडिशरी में नहीं होता है, सिस्टम से ही शुरू होगा, उस उसमें बहुत सारा स्टेक होल्डर्स होता है। तो हमारे सवाल यहाँ से शुरू होगा। एक तो बात है कि वुमेंस का जो वुमेन जो जिस इश्यूज से गुजरती है कोई भी रिकॉग्नाइज नहीं, रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं और करना भी नहीं चाहते हैं, और किए तो भी उसको वहाँ ही सप्रेस कर लेते हैं, बिकॉज इट्स अ, इट्स अ, ये पितृ प्रधान व्यवस्था में यही चलता है। जब ए, एक, um, मिसोजिनिस्ट और स्टीरियोटाइप पर्सन आते हैं तो वुमेन्स को हमेशा यही कहते हैं कि तुम इसको करना है और तुम यहाँ ही रहना है। So it's very, uh, I mean heart breaking to see that you know हमारी, uh, जो सिस्टम है, of course we have a well defined law, बहुत अच्छा सा डिफाइंड लॉ से something, because it's very technical, you know, human, humanitarian grounds को लेता नहीं है। और secondly sexual assault which is so heinous, क्योंकि एक बार एक महिला का ऊपर वो होती है ना, so she will never be able to come out of it. वो जो ट्रोमा में चलती है ना, किसी कोई भी वो पूछता नहीं, जुडिशरी भी पूछता नहीं है, अपना खुद का फैमिली नहीं पूछता है और सोसाइटी भी पूछता नहीं है। ऑलवेज बर्डन, मतलब एक स्टिग्मा, एक बर्डन हमेशा लड़की का ऊपर भी, ऊपर ही होता है।
होता है विक्टिम के ऊपर ही है।
अब एग्जैक्टली bilkis bano का बात ही ले लीजिए।
जी।
सो पहला तो bilkis bano स्टेट टारगेट थी, वो मुसलमान थी इसलिए उसका केस नहीं ले पाए police, the first stakeholder police ने केस नहीं लिया।
ji.
समहाउ वो केस गए, मतलब जो
एक्टिविस्ट की मदद से कोर्ट तक पहुँचा।
कोर्ट तक पहुँचे और दूसरा, मतलब दूसरा स्टेट में एक केस लड़ने लग गई और वहाँ से ही हमको देख सकते हैं।
जी।
लेकिन आफ्टर आपने पहले ही डिस्क्राइब किया कि इतना साल हुआ कुछ आने, उसका हाथ में कुछ आने के लिए उम्मीदवार और जस्टिस, पता नहीं हम जस्टिस को कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं, क्योंकि हमारे घर में मतलब bilkis bano का घर में चौदह लोगों का मौत हुआ, बहुत खतरनाक से उन लोगों को मारा। bilkis bano के साथ घर वालों को भी उन, उन लोगों ने रेप किया, फिर भी bilkis bano ने लड़ते रही इतना साल। स्टेट ने उसको धोखा दिया, सिस्टम ने उसको धोखा दिया, मगर जुडिशरी ने उसका हाथ पकड़ा। हाँ, डिले तो बहुत हुआ है, सिस्टम से हमें क्या उम्मीद है, क्या उम्मीद भी कर सकते हैं, मगर जुडिशरी ने कैसे भी उसको हाथ दिया, वही है आज का जो वर्डिक्ट।
Supreme Court का वर्डिक्ट जी।
जनवरी सेवेंथ और जनवरी एट जो वर्डिक्ट आया था, इस, इस, I mean, ए, ए, हमें एक उम्मीद देता है। मतलब बिल्किस को, बिल्किस ने अपना खुद का स्टेटमेंट में दिया है ना कि मैं कहीं अपना लॉयर के थ्रू मैं जस्टिस का ऊपर थोड़ा सा, मतलब हमारी जो कोर्ट है उसका ऊपर थोड़ा सा तो विश्वास रखी थी, उस विश्वास की वजह से आज जो हुआ मेरे साथ अच्छा ही हुआ। सो, रही बात की आपका जो सवाल है, I mean how do we make the stakeholders जो है अकाउंटेबल।
अकाउंटेबल।
सो वो स्टेक होल्डर पुलिस होता है इमीडिएट, मतलब जब हमारे साथ कुछ हिंसा हुआ तो हम किसी किसके साथ बात करेंगे? हमारी फैमिली पहला होता है, हमारी सोसाइटी सेकंड होता है, तीसरा उम्मीदवार जो है वो पुलिस है। पुलिस के पास हम भागते हैं, मगर पुलिस क्या करते हैं? पहले तो वो कभी भी जेंडर सेंसिटाइजेशन ही नहीं हुआ, और देश में इतना चल रहा है कि माइना मतलब पर्टिकुलर सेक्शन के ऊपर इतना हिंसा हो रहा है, जब ये पर्टिकुलर सेक्शन में जब मतलब माइनॉरिटीज़ में स्पेशली आज माइनॉरिटीज़ टारगेट हो चुका है, रिलीजियन बेस्ड में पोलराइजेशन हो रहा है, रिलीजियन बेस्ड में, कास्ट बेस्ड में। इस समय पे जब महिला जो माइनॉरिटी क्लास में आती है वो पुलिस स्टेशन पास गई चलती है तो just imagine what kind of response she would be getting. पहले तो वो केस नहीं लेता है, दूसरा what are the roles of the state women commission, policies करता है जो policies which is not on behalf of at all. और pro women, I mean there are policies, I mean certainly they would have been drafted some policies, but वो कभी भी वुमेन को पूछता नहीं है कि this is what the policy do you need, क्योंकि एंड ऑफ द डे जो पॉलिसीज है हमारे लिए बने हैं, वुमेन के लिए बना है, वो पॉलिसीज नहीं पूछते हैं कभी भी हम।
They are not pro women, compensation नहीं दिया जाता है।
एग्जैक्टली, और पार्लियामेंट में इस डिबेट चलता है, हर किसी का बारे में डिबेट चलता है, मगर जब आती है तो वुमेन का रिलेटेड एनी कॉन्वर्जेशन पार्लियामेंट में कुछ भी नहीं चलता है, हमें फोर्स करना पड़ेगा। I still remember because you know हमारी कर्नाटका में पिछले जो सरकार था, पार्लियामेंट डिस्कशन हो रहा था, we literally went and then had a discussion with state women commission बोल के कि ये कुछ बात है हमारी, सुन लो, पार्लियामेंट में डिस्कशन कर लो। इतना ही कही वो आ, हाँ chairperson like I am really sorry, इतना डिस्कशन हो रहा है कैसे कर सकते हैं हम, ओके लिख के हमें दे दीजिए। So that is like you know second immediate stakeholder. The third will be shelter home, Bilkis Bano को ले लीजिए, पूरा जिंदगी अभी भाग रहे हैं, 2022 में भी फिर भी भागी।
उन्होंने उन्होंने 30 से 40 बार अपने घर बदले हैं, उनकी सिक्योरिटी भी स्टेक पे थी। और नॉट जस्ट दैट, जिस गांव से थी वो वहाँ से बहुत सारे मुसलमान वो गांव छोड़ के चले गए और जब ये इनको माफ़ी दी गई इन 11 आरोपियों को, उसके बाद भी उनमें फिर से डर बैठ गया कि अब हम यहाँ रह सकते हैं कि नहीं, क्योंकि ये लोग वापस आ रहे हैं और फिर से वो अपना जमाने की कोशिश करेंगे। तो ये एक बहुत ही सीरियस डर है, ये कोई ऐसी ही नहीं हम सोच रहे हैं। तो आपकी बात बिल्कुल सही है।
पल अगर बाहर आके अपने अपने घर में बैठते थे तो इतना डर नहीं होता था।
Yeah.
वो क्या किए, आफ्टर रिलीज <clears throat> बाहर आने के बाद पॉलिटिशियंस के साथ इलेक्शन कैंपेन में जा रहे हैं। इलेक्शन के लिए ही उनका रिलीज हुआ था, वो अलग बात है, लेकिन कोई लीडर के साथ ऐसा एक कन्विक्ट जो अभी अभी भी रिलीज हुआ है, वो भी वो बैठ के प्रोग्राम में अटेंड होता है, पब्लिक के सामने अपना अपीयरेंसेस देता है, तो बहुत ही रॉन्ग मैसेज जाता है। और हमारे लिए वो रॉन्ग मैसेज है, लेकिन उनके लिए क्या है, राइट मैसेज है। वो क्या कहते हैं, देखो हमारे आदमी कुछ भी करेंगे, हम उन्हें ऐसे ही इज्जत से बाहर ले आएंगे, तुम कुछ भी कर सकते हो। हाँ, ऐसे डर बिठाना चाहते हैं और उसमें वो सक्सेस भी हो रहे हैं।
इसी बात को मैं थोड़ा आगे ले जाते हुए माइनॉरिटीज़ को डराते डराते मेजॉरिटी भी सेफ नहीं है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम सिर्फ उनको डरा रहे हैं, उनकी महिलाएं खतरे में हैं, आज जो जंतर मंतर पे रेसलर्स हैं वो तो सब हिंदू धर्म की हैं। आईआईटी बीएचयू में जिस लड़की के साथ हुआ, हाथरस की महिला भी, तो इस तरह का अगर हम कल्चर, जो हम रेप कल्चर जिसे बोलते हैं, इसको अगर स्टेट सैंक्शन कंटिन्यूअस मिलता रहेगा, फुल इम्प्यूनिटी, खुल्लम खुल्ला आप जो करना है करें, आपको कोई सज़ा नहीं होगी, जो सज़ा है वो माफ़ कर दी जाएगी, तो इस तरह से हम रेप कल्चर को ही बढ़ावा दे रहे हैं, उसे ही स्ट्रेंथन करते जा रहे हैं। तो वही है बात कि अ, लगेगी आग किसी के घर तो हमारे घर भी जद होंगे, तो इससे हम भी बचे नहीं रहेंगे, कोई नहीं बचा रहेगा। तो इस केस को अगर हम, हम पॉजिटिव तरह देखते हैं कि एक उम्मीद की किरण जगी है और ये उम्मीद रहेगी कि आगे के जस्टिस भी, अ, जस्टिस नागरत्ना और उज्जवल भू-, भुयन से सीखते हुए हमें उम्मीद रहेगी कि इसी तरह के जजमेंट हम फ्यूचर में देखें और लोगों का जो फेथ रिस्टोर हुआ है कुछ हद तक इस तरह के जजमेंट से, वो कायम रहे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस डिस्कशन में आने के लिए। इसी तरह की खबरों और चर्चाओं के लिए eedina को फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं, धन्यवाद।
ಮತ್ತಷ್ಟು ವಿಶೇಷ ವಿಡಿಯೋಗಳನ್ನು ನೋಡಲು ಮತ್ತು ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಗಳ ಬಗ್ಗೆ ತಿಳಿಯಲು
eedina.com YouTube channel subscribe ಮಾಡಿ.
ಮತ್ತು ಬೆಲ್ ಐಕಾನ್ ಕ್ಲಿಕ್ ಮಾಡಿ.